Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सुहेल। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। दोस्तों, bank of baroda पे अपने प्रीवियस वीडियो में मैं आपको एक ट्रेंड लाइन यहाँ पे ड्रॉ करके बताया और ये भी क्लियर कर दिया था कि ट्रेंड लाइन ब्रेक हो चुका है, 25 ई एम ए ब्रेक हो चुका है। स्टॉक अगर फॉल करेगा तो प्रीवियस ब्रेकडाउन्स तक फॉल करेगा, अगर फॉल करेगा तो स्टॉक के अंदर हम लोगों को डिप्रिसिएशन देखने को मिलेगा, जो डिप्रिसिएशन स्टॉक यहाँ 60 आर एस आई से यहाँ पे 40 आर एस आई पे दे गया। स्टॉक जब यहाँ पे डिप्रिसिएट करेगा तो स्टॉक ऊपर के लेवल्स को टच नहीं करेगा, जैसे यहाँ पे ये लेवल्स को फिर से टच नहीं करेगा, अगले छः महीने भी हो सकते हैं, अगले एक साल भी हो सकते हैं। जब मैं यहाँ पे एनालिसिस करके सबको एग्जिट करवाने के बाद अगर आप देख सकेंगे तो जून से लेके आज नवंबर आने वाला है और अक्टूबर रनिंग है, फिर भी स्टॉक के अंदर जो प्राइस यहाँ पे डिप्रिसिएट हो चुका है, स्टॉक अभी तक उसको टच नहीं किया, राइट। अभी स्टॉक में क्या है, सिंपल मैं आपको यहाँ क्लियरली बता देता हूँ, डिप्रिसिएट हो चुका, मिनिमम टू मिनिमम अगर हम लोगों को मैट्रिक्स सीरीज चाहिए तो हम लोगों को 200 के नीचे चाहिए। ये कहाँ पे चल रहा है, माइनस वन जीरो सेवन, तो यहाँ पे बाइंग है नहीं, राइट। और ऊपर से एम ए सी डी अगर आप देखेंगे तो फाइनल क्लबिंग में है and R S I selling consolidation में है, जो आर एस आई यहाँ पे 60 टच नहीं किए जैसा 59.30 टच करके नीचे आ रहा है। अगर ये फिर से 40 का आर एस आई टच कर ले तो दोस्तों ये भी याद रखना स्टॉक में ये प्राइस लेवल जो है ये भी डिप्रिसिएट हो जाएगा। पर हम लोगों के पास एक अपॉर्चुनिटी है और मैं क्यों बता रहा हूँ कि हम लोगों को मैट्रिक्स सीरीज में माइनस टू हंड्रेड चाहिए, या सेलिंग जाएगा या माइनस सेलिंग कंसोलिडेशन में आर एस आई, ये सब कुछ क्यों बता रहा हूँ मैं, क्योंकि अगर आप यहाँ पे देखेंगे स्टॉक के अंदर ये हमारा रिसेंट ब्रेकडाउन लेवल जो यहाँ पे ख़त्म हुआ, उसके बाद उसका सेकंड ब्रेकडाउन लेवल जो यहाँ पे ख़त्म हुआ, उसके बाद यहाँ पे एक ब्रेकडाउन लेवल, आप देख रहे हो step by step, step by step यहाँ पे क्या हुआ है, प्राइस डिप्रिसिएट हुआ है और उसके बाद 200 ई एम ए और 25 ई एम ए के नीचे आज रेड कैंडल क्लोज कर रहा है। पिछली बार भी क्लोज किया, यहाँ पे सेलिंग ये बता रहा है, यहाँ पे भी क्लोज किया। इसका मतलब स्टॉक में अगर बाइंग की अपॉर्चुनिटी बनेगी तो बाइंग की अपॉर्चुनिटी यहाँ पे ही बनेगी। यहाँ पे ही क्यों बनेगी, क्योंकि स्टॉक में ब्रेकआउट है, ब्रेकआउट का सपोर्ट है, तो इसका मतलब सेकंड सपोर्ट के बाद थर्ड सपोर्ट भी स्टॉक इधर ही लेगा। मैं क्या करूँगा, मैं एंट्री लिखूंगा। मैं एंट्री कहाँ पे लिखूंगा, यहाँ पे लिखूंगा एंट्री। अगर स्टॉक फेक आउट करना चाह रहा है हम लोगों को, ठीक है, यहाँ पे बाइंग नहीं देते हुए और कहीं पर भी बाइंग देना चाहता है तो स्टॉक को बाइंग यहाँ पे देना चाहिए। पर यहाँ पे कब देना चाहिए, जब स्टॉक में यहाँ इस लेवल पे ग्रीन कैंडल, ये रेड है, रेड टच किया, यहाँ पे ग्रीन कैंडल क्लोज करना चाहिए तो स्टॉक के अंदर ब्रेकआउट मिलेगा। इसके अलावा स्टॉक के अंदर ब्रेकआउट नहीं बनेगा दोस्तों। तो मेरा सजेशन बस इतना ही है, अगर बाइंग बनना है तो स्टॉक में बाइंग यहाँ पे बनना है, अगर बाइंग बनना है तो स्टॉक में यहाँ पे बाइंग बनना है। इसके अलावा स्टॉक के अंदर अभी बाइंग नहीं है। जो ऑलरेडी बाइंग कर चुके हैं दोस्तों, आपको स्टॉक में एवरेज के लिए थोड़ा वेट करना पड़ेगा। यही था मेरा latest update bank of Baroda पे। अगर आपको स्टॉक पे एनालिसिस समझ में आया, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching my video.